Hi everyone, welcome to my channel. तो आज का जो मेरा ब्लॉग है बहुत ही सिंपल है और ये आज का मॉर्निंग टाइम का है जिसमें मैंने नाश्ता बनाया है अपने हाथों से। तो ज़्यादा कुछ नहीं, सबसे पहले मैंने गैस में गर्म पानी रख दिया है। उसके बाद मैं मसाला रेडी कर लूँगी सब्ज़ी के लिए। तो मैंने वन टीस्पून काली मिर्च, वन टीस्पून जीरा, one and half teaspoon red chilli powder और वन मीडियम साइज़ का मैंने ऑनियन कट कर लिया है। दो मीडियम साइज़ का मैंने टमाटर को कट कर कर लिया है। उसके बाद उसे पेस्ट बना लेंगे एक अच्छा सा। उसके बाद जो पानी हमने रखा था गैस पर उसमें बॉईल आ गया है तो उसमें गोभी ऐड कर देंगे और थोड़ा सा वन टीस्पून नमक ऐड कर देंगे क्योंकि जितने भी कीड़े मकोड़े और डर्ट होते हैं वो बाहर आ जाए। उसके बाद कढ़ाई गर्म करेंगे, उसमें four tablespoon mustard oil add करेंगे और वन टीस्पून जीरा ऐड करेंगे, उसे तड़कने देंगे। उसके बाद मैंने टू मीडियम साइज़ का ऑनियन को कट कर लिया है, उसे ऐड कर देंगे और इसे थोड़ा सुनहरा होने तक भूनेंगे। ऑनियन जो है इसका अलग ही एक स्पेशल मतलब ये मतलब सब्ज़ी का जो है टेस्ट बहुत ज़्यादा इन्हेंस कर देता है, बढ़ा देता है। जब हमारा ऑनियन का कलर जो है वो चेंज हो जाएगा उसके बाद मैंने क्यूब साइज़ का मैंने आलू को कट कर लिया है, उसे ऐड कर लेंगे। तो अभी ठंडी के टाइम में आलू जो है नए टाइप के आते हैं तो उसे छीलने में ज़्यादा आपको टाइम नहीं लगता, उसका स्किन बहुत ही पतला होता है, आप स्मूथली अच्छे से उसे निकाल सकते हैं। उसके बाद आलू को दो से तीन मिनट के लिए मीडियम फ्लेम में फ्राई करेंगे। कलर चेंज हो जाने के बाद उसे निकाल लेंगे बाहर। उसके बाद गोभी को जो हमने बॉईल करके रखा था, गोभी जो है बहुत ज़्यादा मतलब जल्दी ये हो जाता है, सॉफ्ट हो जाता है, तो इसे ज़्यादा आपको गर्म पानी में नहीं रखना है। इसे भी दो से तीन मिनट के लिए मीडियम फ्लेम में थोड़ा सा भून लेंगे जिससे इसका जो कलर है और जो टेस्ट है वो थोड़ा बढ़ जाए। उसके बाद मैंने दो ग्रीन चिल्ली को बीच से कट करके ऐड कर दिया है और मैंने हाफ गाजर भी ऐड किया है। गाजर ऑप्शनल है, मुझे मन किया गाजर मैंने देख लिया इसलिए मैंने ऐड कर दिया। और लेकिन गाजर ऐड करने से इसका जो टेस्ट है बहुत ज़्यादा बढ़ जाता है। तो गाजर मैंने सबको भून लिया, उसे बाहर कर लेंगे। उसके बाद उसी कढ़ाई में तेल मस्टर्ड ऑयल ऐड करेंगे और वन टीस्पून जीरा ऐड करेंगे, तड़कने देंगे। और मैंने जो मसाला है उसे अच्छे से पेस्ट बनाकर रेडी कर लिया। तो जो मैंने जार में जार में मैंने रखा था, लेकिन जो मेरा मिक्सचर है वो थोड़ा काम नहीं किया अच्छे से, इसलिए मैंने इसे सील में पीसा है। फिर भी वो सील में पीसने का भी एक अलग टेस्ट आ जाता है। उसके बाद इसमें वन एंड हाफ़ टी स्पून में हल्दी पाउडर यूज़ करूँगी। उसके बाद टेस्ट के अकॉर्डिंग आपको नमक ऐड करना है, जितना आप खाते हैं उस हिसाब से आपको नमक ऐड करना है। उसके बाद मसाला जो है हमारा, नमक इसलिए मैंने ऐड किया है क्योंकि इसमें मैंने टमाटर ऐड किया था और टमाटर और नमक का कॉम्बिनेशन बहुत ज़्यादा बेहतरीन होता है क्योंकि हमारा जो सॉफ्ट सॉफ्ट टमाटर होता है बहुत जल्दी कुक हो जाता है नमक के डर से। हम नमक जैसे ही हम लोग ऐड करते हैं। उसके बाद इसे तीन से चार मिनट के लिए आपको लो टू मीडियम फ्लेम में भूनना है। लो टू मीडियम फ्लेम में भूनने का एक और फ़ायदा है कि इसका जितना भी मसाला का जो आ, मतलब तेल होता है और जो भी टेक्सचर और टेस्ट होता है वो बहुत ज़्यादा इन्हेंस हो जाता है। उसके इसीलिए हम लोग लो फ्लेम में मीडियम फ्लेम में भूनते हैं।
मसाला को। उसके बाद मैंने जो ऑलरेडी फ्राई करके रखा था आलू गोभी को, उसे उसी मसाला में ऐड कर देंगे और इसे चार से पाँच मिनट के लिए मीडियम टू हाई फ्लेम में भूनेंगे, क्योंकि लो फ्लेम में नहीं भूनना है, क्योंकि जो भी हमने जो मसा, ये हमारा जो सब्ज़ी है बहुत जल्दी कुक हो जाएगा। इसीलिए हम इसे मीडियम टू हाई फ्लेम में कुक करेंगे, भूनेंगे मीन्स। और जितना आप ग्रेवी खाना चाहते हैं उस हिसाब से इसमें पानी ऐड करिए, क्योंकि पानी थोड़ा कम ऐड करना करिएगा, क्योंकि जो सब्ज़ी ऑलरेडी कुक हो चुका है भुनने से। उसके बाद सब्ज़ी को मैंने अलग चूल्हा पर रख दिया है इंडक्शन पे। उसके बाद मैंने साग बना लिया है। साग में आ, मैंने वन मतलब ग्रीन चिल्ली और चार से पाँच लहसुन की कली को कट करके ऐड किया है। उसके बाद वन मीडियम साइज़ का मैंने प्याज को कट कर लिया था। इसे ये जो है पालक का साग मैं बना रही हूँ, तो थोड़ा सा इसे सुनहरा होने तक भूनेंगे और पालक जो आप हैं उसे थोड़ा फ्रेशली अच्छे से चुन कर धो कर कट कर लीजिएगा, क्योंकि जो पालक है उसमें भी थोड़े कीड़े मकोड़े निकल जाते हैं, तो उसे अच्छे से फ्रेशली आपको धोना है। देख सकते हैं कि जो हमारा प्याज है, लहसुन है, गार्लिक और हमारा जो ग्रीन चिली है वो सुनहरा हो गया है। उसके बाद मैंने पालक को ऐड कर दिया। उसके बाद नमक ऐड करेंगे। नमक ऐड करते ही ये जो साग है देखने में बहुत ज़्यादा लगता है, लेकिन नमक ऐड करते ही सब सिकुड़ जाता है और थोड़ा सा हो जाता है। तो देख सकते हैं कि तुरंत कितना जल्दी साग हमारा गल गया है। इसे भी चार से पाँच मिनट के लिए आपको मीडियम फ्लेम में कुक करना है। और साइड में हमारा सब्जी भी कुक हो चुका है। देख सकते हैं कि पानी जो है बिल्कुल अच्छा थिक हो गया है और बहुत मतलब जो पानी है मैंने कम ऐड किया था, इसीलिए हमारा जो सब्जी है, सब्जी का जो टेक्सचर है बिल्कुल अच्छा है। इसी तरह आपको रखना है। आप चाहे तो ज़्यादा ग्रेवी खाना पसंद करते हैं तो इसका पानी आप थोड़ा कम सुखाइएगा। उसके बाद मैं फ्रेश धनिया से गार्निश कर दूँगी और हमारा सब्जी बनकर रेडी है। और सच में इतना टेस्टी बना था, कभी-कभी मुझे खुद पे विश्वास नहीं होता कि मैं इतना अच्छा खाना बना लेती हूँ। बहुत हो गया अपना तारीफ़। उसके बाद मैं रोटियाँ जल्दी जल्दी सेक लूँगी। वैसे तो मैं जल्दी में बड़ा रोटी बनाती हूँ, लेकिन मैं छोड़ मैं हर साइज़ का रोटी बना लेती हूँ। ओहो, मैं अपना मुँह मिट्ठू कर रही हूँ, लेकिन कोई नहीं। थोड़ा छोटा छोटा आप अगर लोई करेंगे तो आपकी रोटी छोटी बनेगी, बड़े लोई करेंगे तो रोटी बड़ी बनेगी। तो इसी तरह से मैं अपनी सारी रोटी बनाकर रेडी कर लूँगी। आपको मेरी वीडियोस कैसी लग रही है प्लीज़ कमेंट में ना कमेंट सेक्शन। पसंद आए तो लाइक करिएगा, न्यू है तो सब्सक्राइब करिएगा और अपने फ्रेंड्स एंड फैमिलीज़ को ज़रूर शेयर करिएगा। तो चलिए नाश्ता बनकर रेडी हो गया है, इसे थाली में सजा लेते हैं और खाने के लिए रेडी हो जाते हैं। तो इसे टीवी देखकर, मूवी देखकर खाइए, इंजॉय कीजिए। Thank you for watching this.